यह कहानी जूलियन नाम के एक अमीर आदमी की है, जो बहुत बड़ा लॉयर था। जूलियन के पास सब कुछ था। सक्सेसफुल प्रोफेशन, पॉश बंगला और फेरारी जैसी महँगी गाड़ी। उसने जिंदगी में सब कुछ पा लिया था, फिर भी वो खुश नहीं था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्यों है। हर चीज तो है उसके पास, फिर भी वो संतुष्ट क्यों नहीं है। कहने को तो जूलियन के पास हर वो चीज थी जिसे वो पाना चाहता था, लेकिन वो हमेशा अपने प्रोफेशन के स्ट्रेस में रहता था। वो पचपन साल की उम्र में ही अस्सी साल का दिखता था। उसके बाल भी असमय ही सफेद हो चुके थे। जूलियन ने बचपन से ही सोचा था कि जब वो बहुत अमीर बनेगा तो बहुत ज्यादा खुश रहेगा। समाज की भी यही सोच है। लोग पैसों को खुशी से जोड़ कर देखते हैं, इसलिए बचपन से ही हमारी भी ऐसी ही सोच बन जाती है। हमें लगता है कि पैसों से हमें खुशी मिल जाएगी। लेकिन उम्र के इस पड़ाव पर आकर जूलियन को पता चला कि उसका सोचना गलत था। यह जरूरी नहीं है कि पैसा आपको खुशी दे ही देगा। उसके पास तो अंधाधुंध पैसा था, लेकिन खुशी फिर भी नहीं थी। आखिर एक दिन हद हो ही गई। जूलियन को हार्ट अटैक हो गया। उसे हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ा। डॉक्टर ने उसे सलाह दी कि अब उसे स्ट्रेस वाली चीजों से दूर रहना चाहिए। कुछ दिन बाद जूलियन ठीक होकर घर वापस आ गया। सबसे पहले उसने अपना घर और फेरारी गाड़ी बेच दी। वो अब खुशी की तलाश में जाना चाहता था, इसलिए वो इंडिया आ गया। यहाँ पर वो हिमालय में सिवान साधुओं के पास ज्ञान और खुशी के रहस्य पाने चला गया। वहाँ उसे एक सिवान मंक साधु मिला, जो उसे संतुष्ट जिंदगी का रहस्य बताने के लिए तैयार हो गया। जूलियन उनके साथ रहने लगा। एक दिन उस मंक ने जूलियन को सूमो पहलवान की कहानी सुनाई। सूमो पहलवान की कहानी।
मंक ने जूलियन से कहा, सोचो कि तुम एक बागीचे में हो। बागीचे में भांति भांति के सुंदर फूल खिले हुए हैं, जिनसे मधुर खुशबू आ रही है। पक्षी चहचहा रहे हैं। बागीचे के एक तरफ एक बड़ा सा लाइट हाउस है। तभी उस लाइट हाउस का गेट खुलता है और एक बड़ा सा सुमो पहलवान बाहर आता है। सुमो पहलवान ने पूरे शरीर पर कुछ नहीं पहन रखा था, केवल एक पतली तार वाला अंडरवियर ही पहन रखा था। सुमो पहलवान बागीचे में घूमने लगता है। तभी उसे एक गोल्डन घड़ी दिखती है। वह उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन फिसल कर गिर जाता है। गिरने की वजह से वो बेहोश हो जाता है। लेकिन कुछ देर बाद गुलाब के फूलों की सुगंध से सुमो पहलवान को होश आ जाता है और वो उठकर खड़ा हो जाता है। एक और उसे एक रास्ता दिखता है जिस पर डायमंड्स बिछे हुए थे। वह रास्ता सच्ची खुशी की तरफ ले जाता था। सुमो पहलवान उस रास्ते पर चलने लगा और शीघ्र ही आंखों से ओझल हो गया। यहाँ पर मंक ने कहानी खत्म कर दी। जूलियन को यह कहानी बकवास सी लगी। इसका न कोई सिर था न पैर। उसने मंक से कहा कि क्या वो उसके साथ मजाक कर रहे थे, लेकिन मंक ने कहा कि इस अटपटी कहानी में सात सीक्रेट प्रिंसिपल्स छुपे हुए हैं। इसके बाद मंक ने जूलियन को सातों प्रिंसिपल समझाए, जो इस प्रकार से हैं। एक, द गार्डन, बागीचा। कहानी में जो बागीचा है वो हमारे दिमाग को दर्शाता है। इसे मेटफोर कहते हैं। अगर हम बागीचे में अच्छे बीज डालेंगे तो हमें अच्छे फल देने वाले वृक्ष और खुशबूदार फूल मिलेंगे, लेकिन अगर गंदगी डाल देंगे तो दुर्गंध आएगी, बागीचा गंदगी का ढेर बन जाएगा। इसलिए हमेशा अच्छा और पॉजिटिव सोचें।
दूसरों के लिए दया, सहानुभूति और हेल्प के विचार ही ब्रेन में पालें। इससे आपका ब्रेन एक सुंदर बागीचे सा महकता रहेगा। इससे आपको सच्ची खुशी और पीस ऑफ माइंड मिलता रहेगा। कभी भी नेगेटिव न सोचें, बुरे विचारों से दूर रहें। ईर्ष्या, जलन, बदले और गुस्से के विचार कभी भी दिमाग में न लाएं, क्योंकि इनसे आपका दिमाग कूड़े का ढेर बन जाएगा। आपको सिर्फ स्ट्रेस और टेंशन ही मिलेगा। इसलिए एक चौकीदार की तरह गलत विचारों को ब्रेन से बाहर ही रखें, उन्हें अंदर ही न आने दें। हमेशा अपने ब्रेन के बागीचे को सुंदर बनाए रखें। दो, द लाइट हाउस। बागीचे में जो लाइट हाउस था वो हमारे गोल को रिप्रेजेंट करता है। जैसे लाइट हाउस समुंदर के जहाज़ों को रास्ता दिखाता है, वैसे ही आपका गोल आपको लाइफ को सही तरीके से जीने का रास्ता दिखाता है और आपको भटकने से बचाता है। इसलिए आप भी अपने लिए गोल बनाइए और लगातार उस पर चलते रहिए। इससे आप मंजिल को पा लेंगे और भटकाव से बचे रहेंगे। बहुत से टीनेजर गलत आदतों में पड़ जाते हैं क्योंकि वो अपने लिए एक उचित गोल नहीं बनाते। गोल का मतलब नौकरी या गाड़ी बंगला ही नहीं है, बल्कि गोल शॉर्ट टर्म के लिए भी हो सकता है, एक दिन का भी हो सकता है, एक महीने का भी हो सकता है। जैसे कोई टीनेजर अगर बॉडी बनाने का गोल बना ले और डेली पाँच से दस मिनट भी एक्सरसाइज करता रहे तो भटकने से बच जाएगा, क्योंकि अब उसके पास गोल है जो उसे लाइट हाउस की तरह रास्ता दिखाता रहेगा। वह किसी बुरी आदत में फंसने से भी बच जाएगा। इसलिए अपने लिए उचित गोल बनाइए और उसे फॉलो करिए।
यह कहानी जूलियन नाम के एक अमीर आदमी की है, जो बहुत बड़ा लॉयर था। जूलियन के पास सब कुछ था। सक्सेसफुल प्रोफेशन, पॉश बंगला और फेरारी जैसी महँगी गाड़ी। उसने जिंदगी में सब कुछ पा लिया था, फिर भी वो खुश नहीं था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्यों है। हर चीज तो है उसके पास, फिर भी वो संतुष्ट क्यों नहीं है। कहने को तो जूलियन के पास हर वो चीज थी जिसे वो पाना चाहता था, लेकिन वो हमेशा अपने प्रोफेशन के स्ट्रेस में रहता था। वो पचपन साल की उम्र में ही अस्सी साल का दिखता था। उसके बाल भी असमय ही सफेद हो चुके थे। जूलियन ने बचपन से ही सोचा था कि जब वो बहुत अमीर बनेगा तो बहुत ज्यादा खुश रहेगा। समाज की भी यही सोच है। लोग पैसों को खुशी से जोड़ कर देखते हैं, इसलिए बचपन से ही हमारी भी ऐसी ही सोच बन जाती है। हमें लगता है कि पैसों से हमें खुशी मिल जाएगी। लेकिन उम्र के इस पड़ाव पर आकर जूलियन को पता चला कि उसका सोचना गलत था। यह जरूरी नहीं है कि पैसा आपको खुशी दे ही देगा। उसके पास तो अंधाधुंध पैसा था, लेकिन खुशी फिर भी नहीं थी। आखिर एक दिन हद हो ही गई। जूलियन को हार्ट अटैक हो गया। उसे हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ा। डॉक्टर ने उसे सलाह दी कि अब उसे स्ट्रेस वाली चीजों से दूर रहना चाहिए। कुछ दिन बाद जूलियन ठीक होकर घर वापस आ गया। सबसे पहले उसने अपना घर और फेरारी गाड़ी बेच दी। वो अब खुशी की तलाश में जाना चाहता था, इसलिए वो इंडिया आ गया। यहाँ पर वो हिमालय में सिवान साधुओं के पास ज्ञान और खुशी के रहस्य पाने चला गया। वहाँ उसे एक सिवान मंक साधु मिला, जो उसे संतुष्ट जिंदगी का रहस्य बताने के लिए तैयार हो गया। जूलियन उनके साथ रहने लगा। एक दिन उस मंक ने जूलियन को सूमो पहलवान की कहानी सुनाई। सूमो पहलवान की कहानी।
मंक ने जूलियन से कहा, सोचो कि तुम एक बागीचे में हो। बागीचे में भांति भांति के सुंदर फूल खिले हुए हैं, जिनसे मधुर खुशबू आ रही है। पक्षी चहचहा रहे हैं। बागीचे के एक तरफ एक बड़ा सा लाइट हाउस है। तभी उस लाइट हाउस का गेट खुलता है और एक बड़ा सा सुमो पहलवान बाहर आता है। सुमो पहलवान ने पूरे शरीर पर कुछ नहीं पहन रखा था, केवल एक पतली तार वाला अंडरवियर ही पहन रखा था। सुमो पहलवान बागीचे में घूमने लगता है। तभी उसे एक गोल्डन घड़ी दिखती है। वह उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन फिसल कर गिर जाता है। गिरने की वजह से वो बेहोश हो जाता है। लेकिन कुछ देर बाद गुलाब के फूलों की सुगंध से सुमो पहलवान को होश आ जाता है और वो उठकर खड़ा हो जाता है। एक और उसे एक रास्ता दिखता है जिस पर डायमंड्स बिछे हुए थे। वह रास्ता सच्ची खुशी की तरफ ले जाता था। सुमो पहलवान उस रास्ते पर चलने लगा और शीघ्र ही आंखों से ओझल हो गया। यहाँ पर मंक ने कहानी खत्म कर दी। जूलियन को यह कहानी बकवास सी लगी। इसका न कोई सिर था न पैर। उसने मंक से कहा कि क्या वो उसके साथ मजाक कर रहे थे, लेकिन मंक ने कहा कि इस अटपटी कहानी में सात सीक्रेट प्रिंसिपल्स छुपे हुए हैं। इसके बाद मंक ने जूलियन को सातों प्रिंसिपल समझाए, जो इस प्रकार से हैं। एक, द गार्डन, बागीचा। कहानी में जो बागीचा है वो हमारे दिमाग को दर्शाता है। इसे मेटफोर कहते हैं। अगर हम बागीचे में अच्छे बीज डालेंगे तो हमें अच्छे फल देने वाले वृक्ष और खुशबूदार फूल मिलेंगे, लेकिन अगर गंदगी डाल देंगे तो दुर्गंध आएगी, बागीचा गंदगी का ढेर बन जाएगा। इसलिए हमेशा अच्छा और पॉजिटिव सोचें।
दूसरों के लिए दया, सहानुभूति और हेल्प के विचार ही ब्रेन में पालें। इससे आपका ब्रेन एक सुंदर बागीचे सा महकता रहेगा। इससे आपको सच्ची खुशी और पीस ऑफ माइंड मिलता रहेगा। कभी भी नेगेटिव न सोचें। बुरे विचारों से दूर रहें। ईर्ष्या, जलन, बदले और गुस्से के विचार कभी भी दिमाग में न लाएं, क्योंकि इनसे आपका दिमाग कूड़े का ढेर बन जाएगा। आपको सिर्फ स्ट्रेस और टेंशन ही मिलेगा। इसलिए एक चौकीदार की तरह गलत विचारों को ब्रेन से बाहर ही रखें, उन्हें अंदर ही न आने दें। हमेशा अपने ब्रेन के बागीचे को सुंदर बनाए रखें। दो, द लाइट हाउस। बागीचे में जो लाइट हाउस था वो हमारे गोल को रिप्रेजेंट करता है। जैसे लाइट हाउस समुंदर के जहाज़ों को रास्ता दिखाता है, वैसे ही आपका गोल आपको लाइफ को सही तरीके से जीने का रास्ता दिखाता है और आपको भटकने से बचाता है। इसलिए आप भी अपने लिए गोल बनाइए और लगातार उस पर चलते रहिए। इससे आप मंजिल को पालेंगे और भटकाव से बचे रहेंगे। बहुत से टीनेजर गलत आदतों में पड़ जाते हैं क्योंकि वो अपने लिए एक उचित गोल नहीं बनाते। गोल का मतलब नौकरी या गाड़ी बंगला ही नहीं है, बल्कि गोल शॉर्ट टर्म के लिए भी हो सकता है, एक दिन का भी हो सकता है, एक महीने का भी हो सकता है। जैसे कोई टीनेजर अगर बॉडी बनाने का गोल बना ले और डेली पाँच से दस मिनट भी एक्सरसाइज करता रहे तो भटकने से बच जाएगा, क्योंकि अब उसके पास गोल है जो उसे लाइट हाउस की तरह रास्ता दिखाता रहेगा। वह किसी बुरी आदत में फंसने से भी बच जाएगा। इसलिए अपने लिए उचित गोल बनाइए और उसे फॉलो करिए।
सात, पाथ ऑफ डायमंड्स। डायमंड्स वाला रास्ता लाइफ की छोटी छोटी खुशियों का प्रतीक है। सबके जीवन में छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं, जो वास्तव में डायमंड जैसी होती है। लेकिन अज्ञानतावश हम उन पर ध्यान ही नहीं देते। हम कभी प्रेजेंट में नहीं जीते, बस पास्ट की असफलताओं पर अफसोस करते रहते हैं या फ्यूचर की चिंताओं में उलझे रहते हैं। डायमंड पाथ हमें बताता है कि आज में जीना सीखो और डायमंड्स जैसी खुशियाँ जो आपके चारों ओर बिखरी है, उन्हें एंजॉय करना सीखो। इन खुशियों के हजारों लाखों एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, जैसे माँ के साथ बैठकर बातें करना, कोई गज़ल या कविता लिखना, बागीचे में फूलों को देखना, बच्चों के साथ खेलना, सॉन्ग सुनना, अच्छी किताब पढ़ना, दोस्त के साथ चाय पीना इत्यादि। इस तरह आप हर दिन, हर पल खुशी ढूंढ सकते हैं। तो दोस्तों, पास्ट और फ्यूचर की चिंता छोड़ो और प्रेजेंट के डायमंड पाथ पर खुशी से चलते रहो। एस्टरिस्क एस्टरिस्क। दोस्तों, तो इस तरह उस सिवान मंक ने जूलियन को जिंदगी जीने के ये सात प्रिंसिपल एक अनोखी कहानी के जरिए बताए। इसके बाद जूलियन वापस घर लौट गया। अब वह उन सातों नियमों का पालन करने लगा। इससे उसे जीवन की सच्ची खुशी हासिल हो गई। अब वह बहुत यंग और हेल्थी भी दिखने लगा। उसके चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहती थी। उसे दोबारा कभी स्ट्रेस और डिप्रेशन भी नहीं हुआ और उसकी बाकी की सारी जिंदगी खुशहाली से बीती।